साथियों, जब गरीब की गाउं की आय और आत्मी विश्वास बढ़ता है, तो आत्म निर्भर भारत बनाने का हमारा संकल्प भी मजबूत होता है। इस आत्मी विश्वास को मजबूत करने के लिए गाउं में हर प्रकार का आधुनिक इन्फास्रक्टर विक्सित किया जा रहा है। 2019 के पहले पांच वर्ष सवचालय, गैस, बिजली, सडक ऐसी बेसिक सुविधाओं को गाउं तक पहुचाने का काम किया गया। अब इन मुल्ग सुविधाओं के साथ साथ आधुनिक सुविधाओं से भी गाउं को मजबूत किया जा रहा है। इसी पंदरा अगस को लाल के लिए से मैंने कहा था कि आने वाले एक हजार दिनों में देश के करीब 6 लाग गाउं में अप्टिकल फाइबर बिछाने का काम पूरा किया जाएगा। पहले देश की धाई लाग पंचायों तक फाइबर पहुंचाने का लक्ष रखा गया था। अब इसको पंचायत से आगे बढ़ा कर गाउं गाउं तक पहुंचाने का संकल पली आ गया है। इस कोरोना काल में भी प्रधान मंत्री गरीब कल्यान रोजगान अभ्यान के तहत ये काम तेजी से चला है। सिर्फ कुछ हपतों में ही देश के 116 जिलों में 5000 किलोमेटर से जादा का आप्टिकल फाइबर बिचाया जा चुका है। जिस से साड़े 1200 से जादा ग्राम पंचायतों में करीब 15,000 वाइफाइ होट स्पोर्ट और लगबग 19,000 अप्टिकल फाइबर कनेक्शन दिये गये हैं। यहां मद्दप्रदेश के भी चूने हुए जिलों में 1300 किलोमेटर से जादा आप्टिकल फाइबर बिचाया गया है। भी कम हो जाएगी, जब गाउं में भी जगह जगह बहतर और तेज इंटरनेट आएगा, जगह जगह वाइफाइ होट स्पोर्ट बनेंगे, तो गाउं के बच्चों को पढ़ाई और युवाओं को कमाई के बहतर आउसर मिलेंगे। भी होट स्पोर्ट बनेंगे। भी होट स्पोर्ट बनेंगे।